दोस्तों, क्या आप भी इन सर्दियों में अपनी दमक्ती हुई त्वर्चा चाहते हैं? आज मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे ही टिप्स जिने अपना कर आप केमिकल वाले प्रोड़क्ट्स का इस्तमाल करना भूल जाएंगे जी हाँ, अगर केमिकल वाले प्रोड़क्ट्स आपकी भी त्वर्चा की रंगत खराब कर रही हैं तो आज का खास एपिसोड आपके लिए है इन होम मेट ब्यूटी टिप्स की मदद से आपकी त्वर्चा संबंदी परिशानिया कुछ हद तक कम हो सकती है और त्वर्चा हेल्दी हो सकती है कुछ ऐसे फेस पैक के बारे में बताऊंगी जिसके इस्तमाल से आप बाजार वाले फेशियल पैक फूल जाएंगे पहले शेहद के फेस पैक के बारे में बात करते हैं उसके लिए आपको जरूरत होगी दो चम्मच मुलतानी मिट्टी, एक से दो चम्मच शेहद, पानी, आवे शक्ता अनुसार अब आपको बताती हूँ इसका यूज़ आपको किस तरह करना है पहले मुलतानी मिटी, शेहद और पानी को मिलाकर पेस तयार कर ले अब इस पैक को अपने चेहरे पर लगाए और 15-20 मिनट के लिए लगा रहने दे जब ये सूख जाए तो अपने चेहरे को गुनगुने या सामन ये पानी से दोले फिर मौस्चिलाजर लगा ले हफते में एक से दो बार इस फेस पैक को लगाया जा सकता है दोस्तों आपको बता देती हूँ, ये फेस पैक आसानी से हर तरीके से फायदा ही फायदा देगा दोस्तों आप बात करते हैं नीम फेस पैक के बारे में चार नीम के पत्ते, चार तुलसी के पत्ते, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नीबू का रस, इसको बनाने का तरीका बेहद आसान है, ओखली और मूसल या मिक्सी की मदस से पत्तियों को पीस ले, अब इसमें नीबू का रस और हल्दी मिलाएं, जरूरत पड़े तो पारे में बताऊं, तो नीम एंटी बैक्ट्रियल और एंटी वारल गुड़ों से भरपूर होता है, जो तुलसी के लिए फादे मंद होते हैं, और तुलसी को किसी भी परकार के संकरमण से बचा सकते हैं, इतना ही नहीं, इसमें एंटी एजिंग गुड़ भी मौजूद हो बलकि त्वर्चा संबंधी परिशानियों जैसे संकरमण, कटने या घाओ की परिशानी से भी राहत दिला सकती है, अब बात करते हैं, घरेलू ब्यूटी टिप्स के लिए, ऐलोविरा फेस पेक के बारे में बात करते हैं, ऐलोविरा के पोधी को काट कर उसमें से जैल निक करता है, कि वो कब और कितनी बार इसका उपयोग करना चाहता है, इसके कुछ फायदे भी हैं, जो आपकी त्वर्चा की रंगत को निकार देंगे, ऐलोविरा त्वर्चा का मौश्चर लोक रखने में मदद करता है, जिस कारण त्वर्चा में नमी बरकरार रहती है, इसके इस्तमाल से आप त्वर्चा की रंगत निकार सकते हैं, आने वाले समय में आपको और भी जादा ब्यूटी फेस बेक के बारें बताऊंगी